Good morning friends, welcome back to my channel. और बताइए कैसे हैं आप सब? आई होप आप सभी बहुत ही अच्छे से होंगे और मैं भी बहुत ही अच्छी हूँ। तो फ्रेंड्स, आज है मंडे और टाइम हो रहा है सुबह के आठ बजकर दस मिनट हो रहे हैं और आज जो है हस्बैंड चले गए हैं जल्दी ऑफिस, क्योंकि आज है आ, आज सरदार वल्लभ भाई पटेल की जयंती है, तो हस्बैंड जो है जल्दी ऑफिस चले गए हैं। और आज मंथ का जो है लास्ट डे था, तो आज बाबू का भी हाफ डे हो जाता, तो इसलिए आज वो स्कूल नहीं गई है, तो वो भी घर पर ही है। और वो आप देख सकते हैं अभी जस्ट अभी अभी जागा है थोड़ी देर पहले, तो वो जो है खा रहा था बनाना, मैंने उसे बनाना दे दिया था, वो बनाना खा रहा था। और हमारा जो नाश्ता पानी था वो सब हो गया है, ज़्यादा कुछ नहीं किया था, सिर्फ चाय के साथ जो है ब्रेड सेक ली थी बटर के साथ, तो वही हम लोगों ने खा ली है, वही खाकर हस्बैंड चले गए हैं। और अब मैं जो है कर रही हूँ अपने काम, अभी और कोई भी काम नहीं हुआ है क्योंकि अब जैसे कि हल्की हल्की ठंडी पड़ने लगी है तो सुबह जल्दी उठने का मन नहीं होता है। बाबू स्कूल जाती है तब तो मजबूरी होती है, लेकिन आज नहीं गई थी तो मैं भी थोड़ा लेट उठी थी, तो बस नाश्ता पानी हुआ है। तो मैंने जो है अपना किचन क्लीन वगैरह सब कर दिया है नाश्ते के बाद। और अब मैं हूँ रूम में और मैं यहाँ पर जो है बेडशीट चेंज करूँगी, काफ़ी दिन हो गए हैं तो बेडशीट चेंज करूँगी और कंबल वगैरह है घर ही कर कर रख दूँगी। और बेड वगैरह सब मैंने साफ़ कर दिया है जब अभी सो रहा था तभी। तो जल्दी से झाड़ू पोंछा कर लेते हैं और उसके बाद फिर हम जो है अपना खाना बनाएंगे। क्या हुआ, और चाहिए बाबू? लगा का और दे दो बनाना। तो फिर हम अपने जो है खाना बनाएंगे। तो चलिए जल्दी से अपना जो झाड़ू पोंछा है, क्लीनिंग है अपनी कर लेते हैं।
तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख सकते हैं, मैंने जो कंबल था वो फोल्ड कर कर रख दिया है, पुरानी बेडशीट हटाकर नई बेडशीट बिछा रही हूँ। और यहाँ पर आप अभी को देख सकते हैं, बार बार आ रहा था, मैं बार बार बेडशीट सही कर रही थी और वो बेडशीट उठाकर बार बार उसके नीचे जो है घुस रहा था। तो बहुत शैतानी करता है सच में। और यहाँ पर बेडशीट वगैरह सब बिछाने के बाद मैंने सारे जो डोरमेट थे वो हिला दिए हैं बाहर और अभी और बाबू बाहर खेल रहे हैं। तो अब जो है धूप की टेंशन नहीं रहती है, मौसम ठंडा होने लगा है तो बच्चे जो है बाहर खेलते रहते हैं और सही भी है, थोड़ा बहुत बाहर खेल लेते हैं, वरना हमेशा घर में ही घुसे रहें तो किसी को भी अच्छा नहीं लगता है। तो बस बच्चे बाहर खेल रहे हैं, मैं जब तक अपना जो झाड़ू पोंछा है वो कर लेती हूँ। तो किचन में झाड़ू लगाने के बाद मैं रूम में आ गई थी और जब से ये बक्से जो है चेंज किए हैं इधर उधर किए हैं तो तब से जो है झाड़ू पोंछा लगाने में थोड़ी दिक्कत होती है क्योंकि जगह की जो है काफ़ी कमी हो गई है। तो उतनी जगह में जो है झाड़ू निकालने में और पोंछा लगाने में काफ़ी दिक्कत हो रही है। तो यहाँ पर जो हमारी झाड़ू थी वो लग गई है और जल्दी से अब मैं पोंछा भी लगा लेती हूँ क्योंकि हस्बैंड भी जो है आ जाएँगे और फिर जब ऑफिस जाएँगे तब तक जो है मुझे खाना भी रेडी करना है। और अभी जो है मैंने नहाया नहीं है, आज जो है मैं सारा काम निपटाने के बाद ही नहाऊँगी। तो यहाँ पर मैं जब रूम में पोंछा लगा रही थी तो इतने में हस्बैंड थे वो भी आ गए थे। तो जल्दी से पोंछा लगा लेती हूँ और फिर मैं बनाऊँगी खाना। तो आज जो है खाने में बनाऊँगी kashifalkisabji और पूरी। तो बस वो जो काशीफल था वो मैंने नाइट में ही कट कर कर रख दिया था, बस सब्ज़ी को जो है बनाना है। तो यहाँ पर पोंछा वगैरह लग गया था, टीन में भी मैंने लगा दिया था और उसके बाद मैं आ गई हूँ अच्छे से हाथ मुँह धुलकर। और अब किचन में आने के बाद मैं फिर से जो है जो काशीफल मैंने काट के रखा था वो निकाल लिया है और हरी मिर्च ले ली है और साथ में ले ली है दो बड़ी गंठी जो है प्याज की, क्योंकि काशीफल में जो है प्याज जितना ज़्यादा होता है काशीफल की सब्ज़ी उतनी ही अच्छी लगती है। तो आज मैं जो है खट्टा मीठा काशीफल बनाने वाली हूँ क्योंकि मेरे हस्बैंड को जो है खट्टा मीठा काशीफल काफ़ी पसंद आता है। तो यहाँ पर मैंने गैस पर कढ़ाई रख दी थी और उसमें ऑयल रख डाल दिया था। ऑयल गर्म होने के बाद मैंने जीरा डाल दिया था, मेथी डाला था थोड़ा सा और साथ में जो है प्याज मिर्च डालकर उन्हें हल्का सा सौटी कर लिया था, बहुत ज़्यादा सौटी नहीं करना है। और उसके बाद काशीफल डाल लिया है और यहाँ पर आप देख सकते हैं कढ़ाई मेरी थोड़ी छोटी है तो इसमें हम पहले जो है नमक डालकर काशीफल को ऐसे ही पकने देंगे, जिससे कि जो काशीफल है थोड़ा पक जाएगा तो उसकी क्वांटिटी जो है थोड़ी कम हो जाएगी। तो इसको हमने ढक दिया है, जब तक वो पकता है तब तक हम यहाँ अपना जो आटा है पूड़ियों के लिए वो गूंथ कर तैयार कर लेते हैं। तो मैंने आटा छान लिया है, साथ में उसमें थोड़ा सा नमक डाल दिया है जिससे कि पूड़ियों का जो टेस्ट है वो काफ़ी अच्छा आएगा। और थोड़ा सा जो है रिफाइंड डाल लिया था और आटे को अच्छे से मिक्स कर लिया है। उसके बाद थोड़ा थोड़ा पानी डालकर हम जो है आटा गूंथ कर तैयार कर लेंगे।
तो आटा गूंदने के बाद मैंने रख दिया है। यहाँ पर हम जो अपना सब्ज़ी है उसको चेक कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं काशी फल की जो क्वांटिटी है थोड़ी कम हो गई है। अब हम इसमें जो है मसाले हैं वो ऐड कर देते हैं। पहले ही अगर हम मसाले डालते तो अच्छे से जो है मिक्स नहीं हो पाते। तो अब हम मसाले डालकर अच्छे से मिक्स कर देते हैं और उसके बाद इसको ढक देंगे और पकने देंगे। और दूसरी साइड जो है दूध मैंने गर्म होने के लिए रख दिया है। दूध वाले भैया आ गए थे तो दूध भी मैंने गर्म होने के लिए रख दिया है। और इधर जो हमारा काशी फल था वो फिफ्टी परसेंट तक जो है पक गया है। अब हम इसमें डालेंगे थोड़ी सी चीनी, क्योंकि जैसा कि मैंने आपको बताया था खट्टा मीठा बनाने वाली हूँ तो चीनी डाल दी है और थोड़ा सा जो है मैंने लेमन जूस डाल दिया है। तो इससे जो काशी फल का टेस्ट है काफ़ी बढ़िया लगेगा, खाने में एकदम खट्टा मीठा लगता है तो बहुत अच्छा लगता है। स्पेशली मेरे हस्बैंड को बहुत अच्छा लगता है और काशी फल के साथ उन्हें हमेशा जो है पूड़ी या पराठे पसंद आते हैं। तो फिर आज मैं बनाने वाली हूँ पूड़ी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो सब्ज़ी थी वो बनकर तैयार हो गई है। तो चीनी ने जो है थोड़ा पानी छोड़ा था तो उसको हम जो है गैस को तेज़ कर कर उसको जो है जला देते हैं और एकदम इसको सूखा सूखा कर लेते हैं। तो जो काशी फल की सब्ज़ी थी वो बनकर तैयार हो गई है और हमने गैस पर जो है कढ़ाई रख दी है और उसमें डाल दिया है रिफाइंड ऑयल। अब हम जो है जल्दी से पूड़ियाँ भी सेक लेते हैं फटाफट, क्योंकि हस्बैंड का जो है टाइम भी हो गया है, दस बजने को है तो वो जाएंगे ऑफिस। तो जल्दी से मैं पूड़ियाँ सेक देती हूँ, फिर उनको जो है खाना दे दूँगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने पाँच छः पूरियाँ हैं वो निकाल ली हैं। अब मैं हस्बैंड को जो है खाना दे आती हूँ और उसके बाद फिर जो है मैं बना लूँगी, फिर हम और बच्चे ही रह जाएंगे। तो पहले हस्बैंड को दे आते हैं। तो यहाँ पर आप भी जो है लंच कर लीजिए। तो हस्बैंड को देने के बाद मैं फिर से आ गई हूँ किचन में और जो बची हुई पूड़ियाँ हैं मैं उन्हें भी फटाफट से बेल लेती हूँ। फिर हम जो है अपने बात के काम है वो निपटाएंगे। झाड़ू पोंछा तो हो ही गया है, बस जो किचन क्लीनिंग होगी वो करेंगे और फिर बच्चों को नहला धुला कर फिर जो है मुझे भी नहाना है। तो जल्दी से हम अपने जो काम है वो निपटा लेते हैं।
तो फ्रेंड्स अब जो है साढ़े दस बज चुके हैं और हस्बैंड खाना खाकर चले गए हैं और बच्चों को भी मैंने खाना खिला दिया है और खाना मेरा बन गया है। बस बर्तन धुलने के लिए रह गए हैं और किचन क्लीनिंग रह गया है, तो वो मैं अभी करूँगी। और बाबू गई है नहाने के लिए, उसका हेयर वॉश मैंने कर दिया है और वो खुद से नहा रही है और अभी नीचे खेल रहा है। बाबू नहा कर आ जाएगी, फिर जो है मैं अभी को नहलाऊंगी। और कल संडे को कोई भी व्लॉग नहीं आया था, उसके लिए सॉरी, क्योंकि कल जो है मैं काफ़ी बिजी थी। कल जो भी विंटर वाले जो कपड़े थे वो सब मैंने बक्से में से निकाल कर और बाहर सुखाए थे और जो बक्से थे वो भी सब चेंज किए थे, उनकी जो जगह थी वो भी सब चेंज की थी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, मैं आपके साथ कल का जो क्लिप है वो शेयर कर रही हूँ कि ये मैंने जो है कल थोड़ा सा शूट कर लिया था आपको दिखाने के लिए। तो आप देख सकते हैं कितने सारे जो कपड़े हैं वो सब मैंने निकाल कर जो है सूखने के लिए डाल दिए हैं और पूरा दिन जो है इनको सूखने दिया था, क्योंकि इतने टाइम के क्या हुआ, इतने टाइम के रखे हुए होते हैं तो सुखाना जो है ज़रूरी होता है। एकदम डायरेक्ट इसी तरह से निकाल कर नहीं पहन सकते हैं, धूप दिखाना ज़रूरी होती है। तो कल मैंने जो है सभी कपड़ों को धूप दिखा दी थी और उसके बाद सभी मैंने जो है बक्से में सेट कर दिए थे। मैं आपको जो है दिखा देती हूँ कि किस तरह से जो है मैंने सेट किया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, पहले आपने देखा होगा कि जो बक्सा था वो यहाँ पर इस तरह से सीधा सीधा लगा हुआ था और इसी बक्से के ऊपर जो है ये छोटा वाला बक्सा था, ये भी रखा हुआ था। बट अब जो है विंटर के कपड़ों की डेली डेली जो है जरूरत पड़ेगी तो बार बार जो है वो बक्सा हटाना पड़ता, तब जो है कपड़े निकाले जाते तो बहुत दिक्कत हो जाती, क्योंकि बक्से जो है भारी हैं। तो इस वजह से दोनों बक्से जो है अलग अलग कर दिए हैं। तो ये छोटा वाला बक्सा यहाँ रख दिया है और इसमें जो है सभी नए कपड़े और मेरी साड़ी वगैरह हैं। और ये वाला जो बक्सा है इसमें सभी जो है विंटर वियर के कपड़े हैं। तो अब जो है बार बार उठाना नहीं पड़ेगा और इसे जो है इसी तरह से खोलकर आराम से जो कपड़े हैं वो निकल आएंगे। तो थोड़ी जो है जगह की प्रॉब्लम हो गई है, पीछे आप देख सकते हैं इस तरह से थोड़ी जगह की प्रॉब्लम हो गई है, क्योंकि दोनों बक्से जो है अलग अलग हो गए हैं तो दोनों ने जो है काफ़ी स्पेस है वो घेर लिया है। तो झाड़ू पोंछा करने में थोड़ी सी दिक्कत हो रही है, लेकिन कोई नहीं, वो बार बार बक्सा उठाना पड़ता उससे तो सही ही है। तो जगह जो है काफी लग जाएगी। आ जाओ आ जाओ, यहाँ आ जाओ, मेरे पास आओ।
तो यहाँ पर जो अभी है काफ़ी उधम कर रहा है क्योंकि बाबू नहा रही है तो वो अकेला है तो इस वजह से। तो जगह की जो है काफ़ी प्रॉब्लम रहती है क्योंकि रूम जो है काफ़ी छोटा है और सामान ज़्यादा है बट क्या करें, कुछ पैसे बचाने के लिए जो है सब adjustment करना पड़ता है। क्योंकि आजकल जो है किराए पर जो रूम होते हैं इतने महंगे मिलते हैं। अच्छा अगर आपको वो रूम चाहिए रहने के लिए तो दस हज़ार से कम में जो है कहीं भी कमरा नहीं मिलता है। आ गोदी ले ले आ गोदी ले लो लो, बब्बा पी लो, बब्बा पी लो, बब्बा बब्बा पी लो लो। पी लो पी लो लो। तो दस हज़ार से कहीं भी कम में जो है कमरा नहीं मिलता है तो इसी वजह से यहाँ पर जो है रहते हैं, चार पैसे बच जाते हैं तो किसी ना किसी काम में ही आ जाते हैं। तो बस यही है, थोड़ा बहुत adjustment सब करना पड़ता है। तो बस सब काम हो गए हैं, बस बच्चों को नहलाना रह गया है और बर्तन धुलने के लिए रह गए हैं तो वो अब मैं करूँगी। और ये व्लॉग मैं करूँगी यहीं पर एंड। आशा करूँगी आपको पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक कर लीजिएगा। चैनल पर न्यू है, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलेंगे ऐसे ही नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।